कर सकते हैं अपने डेली लाईब में और इसके बीज में क्या डिफ्रेंस है इन सब चीजों के बारे हैं वीडियो पिदिसकस नहीं रहे हैं यदि आप इंट्रेस्टेट है दो फेले अन तक बने रहे है है और आगे से पढ़रे मैंचर को सबस्क्राइब कर ले सबस्क्राइब लोग बात करते हैं इन और डाट और तू का हिंदी क्या होता इन चारों का हिंदी ताकी बट लेकिन इसका कंडिशन अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-शिच्वेशन में इसका यूज किया जाएगा वेल दोस्तों हम लोग बहुत ही आसान तरीके से समझते हैं यहां पर देखिए जब भी आपको लिखना हो ना इन और डाट या सो दैट हिंदी तो वही होता ताकी बट जब यह टू बला है अगर टू बला यूज करते हैं तो उसमें सेम सब्जेक्ट होना चाहिए मतलब इसम सेम सब्जेक्ट रहेगा तब उस संटेंस में हम लोग इन और टू लगाएंगे या सो एस टू बला लगाएंगे क्यों लगाएंगे भाई तो यहां पर रूल है जब सेम सब्जेक्ट रहता तो हमको ठू बला लगाना होता या इन और टू लगाए या सो एस टू लगाए जब आपको पहला सब्सब्स हैं उसमें दुसरा सब्झेक्ट है और सब्सब्सक्राइब और सब्सब्सいる कि हमें सफलता मिल सके मतलब कड़ी भी मेंनत हमीने किया और हमें ही सफलता एक सब्सक्राइब यहाँ पर देखहें संटेंस को पहला क्लाउज में क्या है सब्रoshuni सब्राइब और देखिए लग-अलग है इसमें ठीचर है सब्जक्ट है ठीचर तकी डिएजी कौन बोल सके हम लोग सके मतलब बना पदब पताइए कोई क्हों और और हम लोग दुस्रा काम कर सके मतलब इस तरह के सिच्योशन में जब अलग-अलग सब्जेक्ट होता है तब ताकी के लिए हम लोग इन ओडर दैट यह सो दैट का यूज करते हैं यहां पर संटेज आप देखिए अब इसका हिंदी भी जान लेते हैं लोग वी सूट वर्क हाट इन ओडर सब्सक्राइब कर सकते हैं यहां पर सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर सकते यह उविए सब्सक्राइब से बनेगा उसके बाद we should work hard so as to get success हमने कड़ी मेहनत की सफलता पाने के लिए क्या करने के लिए हमने कड़ी मेहनत किया ताकि हम लोग सफल हो सके हमें सफलता मिल सके तीचर टीचेच अस शिख्षक हमें पढ़ाते हैं इन और डैट क्या करने के लिए ताकि हम लोग अंग्रेजी बोल सके वी कुट इंगलीज सेम संट्रेश है यह इन और डैट के जगह सो दैट का यूज कर सकते हैं इस दोनों में कमेंट बोक्स आफी लोगों के लिए है और मैं आपके डाउट को चुटकों में दूर कर दोंगा वेल फ्रेंट इस इस वीडियो वी आर गाइट इस वीडियो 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 लूर्ट इस टापा ने मुझे डाटा बिना रूखे में गरज रहे थे वैल दोस सबसे पहले लोगों बात करते हैं वीडियर इसको इंग्लीज में क्या बोलते हैं वीडियो का मतलब है कि लगातार औरहो को में होघ्ट कोन्टुनुनियुशलिघा कोई काम बिना रूखे जारी होना विना रूखे वह चल रहा है तो हम लोग यूज़ करेंगे इनर concept बिदाउड ब्रेक ठीक है बिना रुकी आईए हम लोग सभी को ट्रांसलेट करते हैं जो भी टेंस का रहएगा उसी एकॉडिंग टूशी के स्ट्रेक्टर से इसको बना देंगे पहला सडने से लेते हैं बिना रुके कल बारिस हो रहा था यह पास्ट कॉंटिनियस टेंस है इ इसके बाद लगाएंगे इन रहो इसके बाद कल का एंगलिस क्या था यस्टरडे तो हो गया संटेज हम लोग का इजली से ड़न इट बोच रेनिक इन रहो इस्टरडे नेक्स एंट बिना रुके मैंने दस घंटे पढ़ाई की यह पास्ट इंडैपनीट तेंस का संटेज सबढ़ाई करना जी इसके बाद 10 घंटते मितलब 10 अर्ष तो संटेज आपना आर्स इनने रह लगा देंगा IS misinformation लगाना पड़ेगा यहाज इना रह इसे बिनारों के उस ने उसे बेल्ड़ से पीटा तो इसको किस डिर बोलेंगे यह भी past indefinite tense sentence है same structure लगाएंगे he bet him with a belt in a row he bet him with a belt in a row next sentence next sentence है बिना रुके घर में पापा ने मुझे डाट आई भी past indefinite tense का sentence इसको बोलेंगे in a row पापा scolded me at home in a row पापा scolded me at home in a row को लाश भी कर सकते हैं पापा scolded me at home in a row next sentence बिना रुके में गरज रहते यह भी past continuous tense का sentence है पहले बाला subject प्लस वाजबर प्लस भी फोर प्लस object के बनेगा ठीक है it was thundering में गरजना को बोलते है थंडर ठीक है ing लगा देंगा thundering it was thundering in a row it was thundering in a row well दोस्तों hope आपको यह समझ में आ चुगा होगा hey guys this is my case well today in this video we are going to learn these types of sentences as you can see on the screen however limit tell you इसलिए तो मुझे चाहिए इसलिए तो वह चाहती है इसलिए तो हम पढ़ते हैं इसलिए तो वह लोग करते हैं इसलिए तो तुम नहीं जानते इसलिए तो मैं नहीं चाहता वेल दोस्तों इस तरह का sentence को आप इंगलिस में किस तरह से बोलिएगा कमाल का structure है आई हम लोग जानते हैं सबसे पहले write करेंगे that's why that's why को write करने के बाद इसलिए तो इसको इंगलिस में बोलते है that's why कोई रीजन हो इसी कारण से तो या इसलिए तो हम लोग इसको यूज करते हैं that's why से ठीक है तो that's why write करने के बाद राइट करेंगे sentence जो भी तेंस में होगा उसको राइट कर देंगे आए हम लोग यहां पर जेंडरली जो भी हमने यहां लिया है वह आपको पर लगे मुझे चाहिए तो यहां देखिए कि यह संटेज कुछी और तरीके से बनेगा यह हम लोग देखते हैं सबसे पहले हम लोग पहला sentence लेते हैं इसलिए तो मुझे इसलिए तो मुझे चाहिए आई वांट इसलिए तो कोई कपड़ा आपको चाहिए आई वांट इसलिए तो वह चाहती है यहां पर एस लग जाएगा क्यूंकि परजन इंडाफनी टेंस में ही सी इट नाम सिंगल नावन के साथ एस लगता वर्ब में आए नेक्स अड्रेस क इसलिए तो वह लोग करते हैं that's why they do that's why they do next sentence इसलिए तो तुम नहीं जानते that's why you don't know that's why you don't know next sentence इसलिए तो मैं नहीं चाहता that's why I don't want well friends hey guys this is Mukesh well today in this video we are going to learn these types of sentences as you can see on the screen however let me tell you यही तो वो आपको बताना चाहती थी यही तो मैं सुनना चाहता था यही तो मुझे चाहिए था यही तो मेरे पापा को बहुत पसंद है यही तो आपको करना होगा यही तो मुझे करना पड़ता था well दोस्तों how can you say these types of sentences in English let's know about it क्या करते हैं उस से पहले मैंने से और वीडियो में बता था वाही तो वही तो को सब्सके बातешь करतें में वो जो बी होगा चाह सब्सेंज सबसेरा सब्सके। हो करेंगे सबसे में तो सब सबसी सम начала यई है तो आपको बताना हुआ थी ती is is what अब वो लड़की है she wanted to tell you यहां पर दिए पास्ट इंडेफनिक टेंज का संटेंज है इसका स्ट्रिक्चर होता सब्जेक्ट प्लस बीटू प्लस ऑबजेक्ट सी हो गया सब्जेक्ट और चाना चाना अचाना बोलते है वांट वांट का बीट हो जागा वांटेट अब दो दिस इट घही तो मुझे चाहिए था यही पी प्ास्ट इंडेफनिक टेंस का संटेंस है moyen मुझे चाहिए था बोलते हैं मुझे चाहिए था तो ff न कर दोते हं आपको एक ऐस्क्रीम चाहिए था इस तरह से बनता है यही तो मेरे पापा को बहुत पसंद है यह परजेन इंडापनी टेंड सिंपल परजेन टेंड का संटेंड इसका स्ट्रेक्चर सब्जेक्ट प्लस भी वन या भी फाइप प्लस ऑब्जेक्ट ही सी इट नाम सिंगलर ना सब्जेक्ट हैं या एक काम और कर सकते हैं जब बहुत ज़्याप पसंदि को लव बोलते हैं नहीं नहीं halves संटेंज आज का आखरी sentence है यही तो मुझे करना पड़ता था करना पड़ता था इसका structure क्या को subject plus had to plus or one plus object आई ये sentence को translate करते हैं this is what I had to do this is what I had to do hey guys this is in case well today in this video we are going to learn these types of sentences as you can see on the screen I will tell you तुम कहां कहां घुमते हो या कहां कहां तुम घुमते हो कहां कहां वो चली जाती है कहां कहां वे लोग किर्केट खेलते हैं कहां कहां आप आजकल रहते हैं और कहां राम उससे मिला और कहां तुम लोगों ने घुमा सबसे पहले बात करते हैं कहां कहां और और कहां इसको इंगलिस में क्या बोलते हैं इस तरह का संटेंज को बोलने के लिए क्या करते हैं लोग और लगा देते हैं वेर में और लगा देंगा जो वेर ओल आप इसमें कम और कर सकते हैं इसमें एल्स लगा सकते हैं तो हो बन ज जदा यूज किया जाता और कहां कहां जब दो बार राइट किया था तो वह पर लगाया जाता जिसे वेर और तो इस तरह से हम लोग यूज करते हैं जो भी टेंज में होगा उसको बना देंगा यह संटेज लेते हैं उसको काहाँ कई तुम घुमते हो तो यह सबसे पहले वाइट करने के बाद फॉसके बनाते हैं करेंगे कहां कहां इसमें क्या बोलते हैं तो कहां कहां वेर ओल राइट कर दी यह रएट कर दी देड़ लगाएंगे सब्जेक्ट है यू यू के सब्सक्राइब तो लगा देंगे तीन नमबर में यू राइट करेंगे उसके बाद रहेंगे वर्व का फर्स्ट फॉर्म गूमना गूमना को बोलते है वंडर यहां पर इस्पैलिंग में डिफ्रेंट्स है डबलू एंड यह वंडर मतलब सोचना उसक होना किसी जग्यासा होना किसी चीज के बारे ंजन न या सोचना भी होता है क्योंकि आप्जेक्ट queries को राइट का नर्ड नंक साथ लगता यह सिहिंफी लगता तो लगा देंगे हूं चले जाना को तरीके से लगा सकते हैं हिंदी में इस तरह का वाला थेंके तो लगाते हैं हुआ सब्सक्राइब क्या बना वेर ओल डशी गो वेर ओल डशी गो नेक्स संटेंज कहां कहां वे लोग किर्केट खेलते हैं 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 कहां कहां आप आजकल रहते हैं यह भी उसी टेंज का संटेंज है इसको भी से स्ट्रक्षर से बनाएंगे वेर और डू यू लिप लिफ यू लिफ दिज देज ना अधेज या दिज देज लगा सकते आज कल के लिए सबसे फ़ह वेर लगाए उसके बाद डू लगाए फिर यू लगाए सब्जेक्ट फिर यह सब्सक्राइब लेकिन यह सब्सक्राइब चलिए और कहां उससे मिला सब्सक्राइब अब्लस लगाएंगे उसके सब्सक्राइब तो राम राइट कर देंगे उसके बात मिलने को बोलते हैं मीट और उस से उस कि यह गर गल सब्सक्राइब बनेगा वेल डोस्तों आज के बिल्ग जनने वाले indulge in का यूच हम लोग किस टरह से कर सकते हैं अपने daily life में एकstick वीवर में खो गया माइसCREAM में खो गया वह नाचने में मस्थ हो गया है हम लोग पढ़ने में खो गये बच्चे खेलने में मगन हो गए हैं तुम लोग समोसे खाने में खो गए हो it means that कोई काम करने में आप खो गए मतलब उसमें मगन हो गए उसमें मस्त हो गए मतलब उसमें आप खो गए कि उसकाम करने से कि आप समोसा खाने में खो जाते हैं ठीक है मतलब कोई काम करने में आप मगन हो जाते हैं या खो जाते हैं उसकाम को इतने अच् करेंगे और उसके बाद हेल्पिंग वाफ लगाना यदि नहीं आएगा तो जबरी नहीं लगाना उसके बाद करेंगे अब यह हमेशा चेंज होगा वी वन लगेगा वी वन लगाएंगे एकोडिंग टू टेंज देंगे इंडल्ज इंडल्ज इन को राइट करने के बाद ऑब यह सेक्टेंख मैं इसका सब्जेक्ट प्लस बीटू प्लस अबजिक्ट सब्जेक्ट है उसके बाद लगांगे वर्ब का सेकेंड फॉर्म लगा देंगे उसके बाद object क्या ice cream तो ice cream कर देंगे sentence हमारा इली से done हो चुका है है इंडल्ज इन आई इस्क्रीम नेक्स संटेंट वह नाचने में मस्त हो गया है यह है पजेंस का संटेंस इसका सब्जेक्ट प्लस है जब प्लस भी धरी प्लस ऑबजेक्ट तो वह है क्या लड़का है तो सब्सक्राइब करने में मगन हो जाना उसमें डूब जाना उसके लिए हम लोग इंडल्ज का यूज करते हैं तो यह भी पॉजिन पॉफैक्ट का संटेंस है संटेंस का आख आक्री संटेंस है तुम लोग समोसे खाने में खो गई यू इंडल्ज इन रिशॉल्स या टेकिंग रिशॉल्स रिशॉल्स में समोसा होता है वेल दोस्तों को वडियो कैसी लगी यह अच्छी लेगी देख लाइक कर देख साथ इससाथ मैं चल्लक्राइब कर अगा उसको बीच कर ले ताकि मेरा एक लेटीज वीडियो की नोटिफिकेशन बिल्गोल टाइम पर मिलती रहे थैंक्स पर वचिंग वीडियो फ्रेंट सबसे पहले हम बात करते हैं चोरी चुपके या अंदर ही अंदर इसका मतलब क्या हुआ कोई काम अंदर ही अंदर कर लेना मतलब उच्छिपके करना उसको इंगलिस में बोलते हैं by the back door या आप इसको throw the back door का सकते हैं by या throw में से कोई एक लगाना है by the back door या throw the back door और sentence इस भी टेंस में हो का उसको उसको translate कर देंगे आईए हम लोग इसको सिखते हैं कैसे इसो translate किया जाए चोरी चुपके मैं उससे मिलने गया इसको किस तरह से बनाएंगे यह पास्ट इंडेफनी टेंस का संटेंस इसका स्टेक्चर सब्जेक्ट प्लस भी टू प्लस ऑब्जेक्ट आई वेंट टू मिट हर बैदा बैक डूर हम तो लड़का है किसी लड़की से सzusटीन से मिलने जाएंगे तो हर लगाएंगे टिक हीं भी लगा सकते हैं कोई गल्स है तो इस संटेंस को भी जो थो भी बैग डूर he stole the money by the back door still का भीट होता है stole he stole the money by the back door next sentence चोरी चुपके वो मेरे पास आई she came to me by the back door या she came to me through the back door ठीक है वो लड़की है next sentence को जखते हैं next sentence है चोरी चुपके तुमारे दोस्त ने साधी कर लिया तो इसको किस तरह से बोलेंगे your friend married by the back door या your friend married through the back door अब यहाँ पर get married भी कर सकते हैं भीट हो जगा got married यहाँ पर married राइट की है marry का भीट होता है married next sentence है चोरी चुपके मुझे उससे घूच देना पड़ा पड़ा पड़ी पड़े जब भी आए तो वो had to plus verb का first form से बनता है सबसे पहले क्या राइट करेंगे subject subject है I had to pay off by the back door I had to pay off by the back door या throw the back door वेल दोस्तों यहाँ पर देखिए घूच देना को बोलते हैं back door रिस्वत का होता है bribe रिस्वत लेना को बोलते हैं tech bribe जब घूच देते हैं तो उसको pay off करते हैं ठीक है अब यहाँ पर देखिए हैट टू के बाद वर्म का फ़र्स्ट पवंद इसलिए हमार पे-off ओ डबल आफ ठीक है वेल दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी है यह अच्छी लगी तो एक लाइक कर दिए साथी साथ मेरे चैनले को सस्क्राइब कर ले अब यह अच्छी लगी तो आप डेली कमाल के इंग्लीज एडवांस एस्टेक्चर शेख सके थाइंक्स पर वाचिंग वीडियो के लिए